Congress विधायक Ratan Devasi के खिलाफ मदद मांगते हुए एक महिला ने सीएम भजनलाल शर्मा से गुहार लगाई है। महिला का कहना है कि Ratan Devasi भूमाफियाओं के साथ मिलकर माउंट आबू में अतिक्रमण कर रहे हैं। साथ ही पीड़िता ने एस डी एम को इस अवैध निर्माण को हटाने का आदेश पारित करवाया तो राजनीतिक प्रभाव के चलते कोई कार्रवाई नहीं की गई, जिसके चलते पीड़िता ने विधायक के खिलाफ संबंधित धाराओं में मुकदमा दर्ज करवा दिया है। वहीं पीड़ित महिला ने सीएम भजनलाल शर्मा से भी मदद की गुहार लगाई है।
मेरे पड़ोस में जो वर्तमान का Congress विधायक विधायक है Raniwara से Ratan Devasi, उसकी होटल है और उसकी रेस्टोरेंट है। इस आदमी को मैं दो हज़ार नौ से जानती हूँ और दो हज़ार चौदह से ये मुझे लगातार परेशान करता आ रहा है। मतलब इतना परेशान करता आ रहा है कि अब मैं बहुत तंग आ चुकी हूँ। उस टाइम पे भी इसने मुझे झुकाने की कोशिश की थी, गलत हरकत करने की कोशिश की थी, लेकिन जैसे मेरा बच्चा भी छोटा था, मेरी भी फैमिली है, तो मैंने इग्नोर किया, लेकिन ये मुझे लगातार तंग करते रहे। दो हज़ार पंद्रह में मेरे होटल पे गुंडे भेजे, मेरे परिवार में झगड़े कराए, मैं जहाँ भी भी मैं जाऊँ मेरी रेकियाँ करवाएं, मेरा चरित्र हनन करें, मेरी फाइलें गायब करवाएं। ये एक माफिया है। माउंट आबू में इसने रस्तों पे, सरकारी रस्तों पे, नालों पे अतिक्रमण किया हुआ है, जो सैटेलाइट जांच में साबित हो चुका है। Congress की ऑफिस इसने नाले के ऊपर बना दी। कृषि भूमि को इसने अभी अभी रिसेंटली पट्टे लेने की कोशिश भी की कृषि भूमि पे। ये बेसिकली तहसीलदारों पे, पटवारियों पे, नगर पालिका के जो एम्प्लॉयज़ हैं उन पे प्रेशर डाल के फेक पेपर्स रेडी फोर्स करता है कि आप फेक फेक पेपर्स बनाओ। और इसकी कृषि भूमि को भी इसने चीटिंग से अकृषि के पेपर बना दिए विदाउट कन्वर्जन। इसने मेरे रास्ते बंद कर दिए। फिर मैं कोर्ट गई, कोर्ट में मैंने तीन सौ चौपन जैसी धाराओं पे इस Ratan Devasi के खिलाफ इस्तिगासा दर्ज किया और एक फिर एफ I R दर्ज हुई उस पर। वो भी ऑर्डर्स के बावजूद भी सात दिन तक उन्होंने वेट किया पुलिस ने। फिर मजबूरन एफ I R दर्ज की, जिसकी नौ महीने जांच चली। हालांकि तीन महीने और सारे प्रूफ्स देने के बाद पुलिस मुंबई भी आई थी। जिन होटलों होटल का मैंने डिटेल दिया था वो होटल में भी मेरे साथ चली थी, सब डिटेल्स वहाँ से मिली। सब प्रूफ्स मिलने के बावजूद भी इसने पॉलिटिकल प्रेशर लगा के उस एफ I R पे एफ आर ले ली। फिर इलेक्शन के टाइम पे इसने ये सारे तथ्य अपने एफिडेविट में छुपाए। मैंने जालोर कलेक्टर, एस डी एम और इलेक्शन कमीशन में कंप्लेन करी ताकि इसका नामांकन रद्द करें, लेकिन नामांकन इसका रद्द नहीं किया because Congress की सरकार थी। और हाल ही में जो पेपर लीक मामला चल रहा है, अगर सरकार जांच करेगी इसी का नाम पाएगी। जो एक जगदीश जानी अरेस्ट हुआ है, उसका पार्टनर ओम धाका मिसिंग है, ये उनका सरगना है। और काफ़ी जो अवैध धंधे चल रहे हैं जालोर सांचौर में, जैसे दारू की तस्करी या जो भी अवैध धंधे हैं, अगर जांच करेंगे तो इसकी हिडन पार्टनरशिप आएंगे उसमें। बिल्कुल अशोक गहलोत जी जब आबू रोड आए थे, मैं पर्सनली उनसे मिली थी, मैं dotasra जी से पर्सनली मिली थी, मैं पुखराज पाराशर जी से दो बार मैं पर्सनली मिलके मैंने रिक्वेस्ट किया, लेकिन किसी ने भी मेरी मदद नहीं की, इसको बचाते रहे। उस टाइम पे इसने मुझे बहुत झुकाने की और काफ़ी लज्जा भंग करने की हरकतें करने की कोशिश की।